जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। यूँ तो भारत में कई सारी चीज़ें होती रहती हैं, लेकिन भारत की जो सरकार है वो इतनी सक्षम है कि वो हर एक सिचुएशन को किसी ना किसी तरीके से हैंडल ज़रूर कर लेती है। लेकिन अगर हम भारत के पड़ोसियों की बात करें, फिर चाहे वो श्रीलंका हो, चाहे वो पाकिस्तान हो या फिर Bangladesh ही क्यों ना हो, इन तीनों ही देशों में इतनी ज़्यादा मिलीजुली सरकारें हैं कि हम पाकि मतलब श्रीलंका में तो ऑलरेडी देख ही चुके हैं क्या हुआ, पाकिस्तान में हर कभी तख्ता पलट होता रहता है और Bangladesh की स्थिति भी कोई बहुत अच्छी नहीं। लेकिन पिछले कुछ समय में जिस तरीके से Bangladesh में हिंदुओं के ऊपर हमले बढ़े हैं, उनको लेकर वहाँ की जो प्राइम मिनिस्टर हैं Sheikh Hasina, उन्होंने कहा है कि भैया मतलब ये जो चीज़ें हो रही हैं गलत हो रही हैं और ये इसीलिए बढ़ रही हैं हमारे देश में क्योंकि भारत में इन चीज़ों का भी बढ़ावा दिया जा रहा है। मतलब आप खुद की थाली नहीं संभाल रहे हो, लेकिन दूसरे की थाली के ऊपर आपको आरोप ज़रूर लगाना है। खैर, हम उनकी ये बात भी समझ लेंगे बाद में। लेकिन अब जो Bangladesh से एक और खबर निकलकर सामने आ रही है, इसमें कि Bangladesh के ही एक बहुत बड़े क्रिकेटर को आ, मतलब नवरात्रि की बधाई देना कैसे भारी पड़ गया यार, आप खुद ही समझो ना। मतलब आप कोई अपना त्यौहार भी नहीं मना सकता क्या? सोमवार को नवरात्रि का पर्व शुरू हो गया है। हिंदुस्तान ही नहीं बल्कि दुनिया भर में हिंदू धर्म के लोगों के लिए नवरात्रि के नौ दिनों और durga Puja काफ़ी महत्वपूर्ण माना जाता है। नेताओं से लेकर बॉलीवुड और खेल जगत की तमाम हस्तियां नवरात्रि पर सोशल मीडिया के जरिए फैंस को शुभकामनाएं संदेश दे रहे हैं। इसके अलावा दुनिया भर की कई हस्तियां हिंदुस्तान को नवरात्रि की शुभकामनाएं दे रही हैं। इन सब के बीच में Bangladesh में Hindu Cricketer Liton Das ने भी फेसबुक के जरिए देशवासियों को durga Puja की बधाई दी, लेकिन कई कट्टरपंथियों को ये बिल्कुल रास नहीं आया। इतना ही नहीं, कट्टरपंथियों ने उनको धमकी दे डाली और कई लोगों ने comment करते हुए Litton Das को धर्म परिवर्तन करने तक के लिए कह दिया। बता दें कि Litton Das ने अपने ऑफिशियल फेसबुक अकाउंट से दुर्गा देवी की फोटो साझा करी थी। साथ ही उन्होंने लिखा था कि महालया मुबारका, माँ आ रही। लेकिन durga Puja पर Bangladesh में Hindu Cricketer Liton Das के बधाई देने पर कट्टरपंथी बौखला गए। कट्टरपंथी उनके पोस्ट से इस कदर तिलमिलाए हुए हैं कि क्रिकेटर के लिए आपत्तिजनक भाषा का भी इस्तेमाल कर रहे हैं। और देखिए, ऐसा कोई पहली मर्तबा नहीं जब बांग्लादेशी क्रिकेटर Litton Das ने हिंदू फेस्टिवल पर बधाई दी हो। ज्ञात हो कि इससे पहले दास ने पहले कृष्ण जन्माष्टमी पर बधाई देते हुए पोस्ट किया था और इस पोस्ट के बाद भी Litton Das को कट्टरपंथियों के निशाने पर ले लिया गया था। सोशल मीडिया पर उनको ट्रोल भी किया गया था और साथ साथ धमकियां भी दी गई थी। ज्ञात हो कि Bangladesh में हिंदू समुदाय के लोगों और मंदिरों को लगातार निशाना बनाया जा रहा है। और अगर बीते कुछ महीनों की बात करें तो Bangladesh में हिंदुओं के परिवार पर हमले की खबरें लगातार सामने आती हैं और कई मंदिरों को उपद्रवियों ने नुकसान भी पहुंचाया है। तो ऐसे में सीधी सी बात है, Bangladesh में हिंदू समुदाय के प्रति जो घृणा है ये कोई पहला वाकया नहीं। इससे पहले भी सोशल मीडिया पर एक वीडियो काफ़ी वायरल हुआ था जिसमें रिपोर्टर से बच्चे का पसंदीदा खिलाड़ी का नाम पूछा जाता है, जिसमें बच्चा Bangladesh के Muslim खिलाड़ियों से मिलने की इच्छा जाहिर करता है, मगर सौम्य सरकार से मिलने के लिए मना कर देता है, वो भी सिर्फ इसलिए क्योंकि वो सिर्फ एक हिंदू है। तो आप इसी बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस कदर नफरत जो है इन बच्चों में भरी जा रही है, इंजेक्ट करी जा रही है। और जब ये बच्चे बड़े होंगे तो ये उसी नफरत के साथ बड़े होंगे और फिर जब बड़े होने के बाद उस नफरत को सिर्फ और सिर्फ ये मल्टीप्लाई ही करेंगे, कम तो ऑब्वियस ही बातें नहीं करेंगे। तो इन चीज़ों को लेकर आखिर क्या सरकारें काम कर रही हैं, ये थोड़ा समझ से परे हो जाता है। आप लोगों का इस बारे में क्या कहना है मुझे comment करके ज़रूर बताएं। मेरे इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।